Welcome back everyone, welcome to civil services study. Next test लगाते हैं UPPSC Uper Subordinate 2019 के लिए इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न। तो बेल आइकन को प्रेस रखना लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। देखिए, जिन विद्यार्थियों ने भी इलाहाबाद HighCourt RO समीक्षा अधिकारी की परीक्षा हेतु आवेदन किया है उसकी टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट हो गई है और उसका जो लिंक है इस टेस्ट के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये स्टडी एक्सप्रेस चैनल पर चलेगी, जिससे जुड़ जाइए आप सब्सक्राइब करके और पीडीएफ के साथ टेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन है, फोकस होगा राज्य व्यवस्था के प्रश्नों पर। देखिए, अठारह तक प्रश्न पूछे जाते हैं। पिछले सात आठ सालों में सत्रह से अठारह प्रश्न इंडियन पॉलिटी से पूछे जाते हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को शासकीय भाषा घोषित किया गया है? बताइए। हिंदी को शासकीय भाषा घोषित किया गया है, किसके अंतर्गत किया गया है? किसके अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद 343 के अंतर्गत। अनुच्छेद 343 के अंतर्गत। देखिए, भारतीय संविधान के भाग 17 के अनुच्छेद 343 में संघ की भाषा का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 343 का जो फर्स्ट है के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थीं? कुल कितनी महिला सदस्य थीं भारतीय संविधान सभा में? पंद्रह। कितनी थी? पंद्रह। तो भारतीय संविधान सभा में कुल जो महिला सदस्य थी वो पंद्रह थी। भारत का संविधान किसने बनाया? संविधान सभा ने। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित में से किसने पहले तीन सौ, हाँ, पहले उन्नीस सौ पैंतीस में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया था? किसने किया था इनमें से सबसे पहले? इसका आंसर पता होगा सभी को, एम एन रॉय ने। किसने किया था? एम एन रॉय ने। देखिए, वर्ष 1935 में संविधान सभा का सुझाव सर्वप्रथम एम एन रॉय ने दिया और इस विचार को मूर्त रूप देने का कार्य किसने किया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसके बाद दिसंबर 1936 के कांग्रेस के फैजपुर अधिवेशन में संविधान सभा के अर्थ तथा महत्व की व्याख्या की गई। क्वेश्चन नंबर फोर है, संविधान सभा की अल्पसंख्यकों की उप समिति के अध्यक्ष का नाम बताइए। देखिए, एक समिति का अध्यक्ष, किसी एक समिति का अध्यक्ष पूछ लिया जाता है, तो बताइए क्या होगा इसका आंसर। उप समिति, संविधान सभा की अल्पसंख्यकों की उप समिति का अध्यक्ष कौन?
एच सी मुखर्जी। कौन? एच सी मुखर्जी। देखिए, संविधान सभा ने संविधान के निर्माण से संबंधित कार्यों को करने के लिए कई समितियों का गठन किया। इनमें से आठ बड़ी समितियाँ थीं तथा कुछ छोटी थी। संविधान सभा की अल्पसंख्यकों की उप समिति के अध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की बात करता है? कौन सा करता है? शिक्षा का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार या फिर सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार? देखिए, संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये तो है नहीं, और शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस चौबीस ये भी नहीं है, शिक्षा का अधिकार भी नहीं है, ये है आंसर ऑप्शन नंबर डी, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। देखिए, भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों का प्रावधान है। इसके अंतर्गत जो सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार हैं वो अनुच्छेद उनतीस तीस में है, अनुच्छेद उनतीस में और अनुच्छेद तीस में, और पच्चीस से अट्ठाईस तक हैं धार्मिक अधिकार आपके। तो अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण इसी के अंतर्गत है, पच्चीस और सॉरी उनतीस और तीस में, पच्चीस से अट्ठाईस में है धार्मिक अधिकार। और शोषण के विरुद्ध अधिकार हैं तेईस में और चौबीस में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं? भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं? देखिए, जब बना था ना, शुरू शुरू में तो ग्यारह थे, लेकिन एक बढ़ गया, शुरू शुरू में दस थे, एक बढ़ गया तो कितने हो गए? अभी ग्यारह हैं वर्तमान में, के तक है ना। भारतीय संविधान के भाग चार के क के अनुच्छेद इक्यावन का में ग्यारह मूल कर्तव्य दिए गए हैं। छियासीवां संविधान संशोधन जो हुआ था दो हज़ार दो के द्वारा प्रत्येक माता पिता अथवा संरक्षक छः से चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करवाना उनका जो है वो क्या है, मौलिक कर्तव्य है, और ये ग्यारहवां मूल कर्तव्य के रूप में इसको जोड़ा गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है, लोकसभा में सदस्यों द्वारा निजी विधेयक पेश करने की सूचना अवधि क्या है बताइए। लोकसभा में सदस्यों के द्वारा अगर निजी विधेयक पेश करना है तो उसकी जो सूचना अवधि है क्या है, कितनी है, कितने माह है वो? एक माह की है, एक महीने की है। तो लोकसभा में सदस्यों द्वारा निजी विधेयक पेश करने की जो न्यूनतम सूचना अवधि है वो एक मंथ है। क्वेश्चन नंबर एट है, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन में संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए बताइए। सर्वोच्च न्यायालय की बात हो रही है ये। देखिए, इसमें कम से कम पाँच होने चाहिए, पाँच न्यायाधीश होने चाहिए संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
तो कितने होनी चाहिए? पाँच होनी चाहिए। और तो उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की जो संख्या है कम से कम पाँच होनी चाहिए, ऐसा कहाँ लिखा? अनुच्छेद 145 के थर्ड में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति किसको प्राप्त है? किसको प्राप्त है विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति? ठीक है, विधानसभा के किस किसमें होती है? स्टेट में होती है, राज्यों में होती है, तो कौन करेगा वहाँ पर? केंद्र में तो राष्ट्रपति करता है, तो यहाँ राज्य का राज्यपाल करेगा, तो गवर्नर करेगा, ये हो जाएगा इसका आंसर। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 174 के अनुसार विधानसभा का सत्र आहूत या फिर सत्रावसान या विघटन करने की जो शक्ति होती है राज्यपाल में निहित होती है। तीन बातें याद रखिए, सत्र आहूत करना और सत्रावसान करना और विघटन करना। क्वेश्चन नंबर दस है, संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने की, चलाने का प्रावधान नहीं है? भारतीय संविधान में इनमें से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है, बताइए। किसके विरुद्ध नहीं है? राष्ट्रपति के विरुद्ध है, भारत के मुख्य न्यायाधीश के विरुद्ध है और भारत के उपराष्ट्रपति के भी विरुद्ध है, लेकिन राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध नहीं है, क्योंकि ये तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत हैं। तो भारत के संविधान में राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ खा में उपराष्ट्रपति तथा अनुच्छेद 124 के फोर में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान का उल्लेख है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सेवानिवृत्ति की आयु कितने वर्ष है? कितने वर्ष है बताइए? मुख्य न्यायाधीश, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, पैंसठ वर्ष। कितनी है? पैंसठ वर्ष। तो भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के, सॉरी, देखिए मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सेवानिवृत्ति की जो आयु है, लेकिन मुख्य न्यायाधीश की भी इतनी है, पैंसठ वर्ष ही है। जो इनकी है वही चीफ जस्टिस सीजीआई की भी है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की भी पैंसठ वर्ष है, और मुख्य निर्वाचन आयुक्त की भी अपने पद पर छः वर्ष या अधिकतम पैंसठ वर्ष, हाँ सही है, पैंसठ वर्ष है इनकी भी। जो भी पहले हो जाए अपने पद पर बने रहते हैं, मतलब छः वर्ष तक इनका कार्यकाल या फिर पैंसठ वर्ष की इनकी आयु। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? किस वर्ष की गई थी बीजेपी की पार्टी की स्थापना? ऐसे प्रश्न अटपटे टाइप के होते हैं, पूछ लिए जाते हैं। कब की गई थी? 1980 में। कब की गई थी? 1980 में। देखिए, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना आधिकारिक रूप से 6 अप्रैल 1980 को अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में की गई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष के रूप में अटल बिहारी वाजपेयी को चुना गया था।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारतीय संविधान अपने नागरिकों को किस प्रकार के समानता का वचन देता है? किस प्रकार की समानता की बात हो रही है? देखिए, समानता या समता की बात हो रही है तो स्वतंत्रता भी है इसमें, न्याय भी है। हाँ, तीन प्रकार का न्याय है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय है, और पांच प्रकार की स्वतंत्रता है। और समानता कितने प्रकार की है? दो प्रकार की है। कौन कौन सी है वो? अवसर की समानता और प्रतिष्ठा की समानता, मतलब हैसियत की समानता है, हैसियत या हैसियत और अवसर, या हैसियत या फिर प्रतिष्ठा। तो देखिए, भारतीय संविधान अपने नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता और प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्रदान करता है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी सिविल सिविल सेवा की परीक्षा हो या फिर स्टेट PCS की परीक्षा, बहुत पूछते हैं इसको। कैसे पूछते हैं इसको? ये जो सामाजिक, आर्थिक और जो राजनीतिक न्याय है ना तीन प्रकार का, इसको कर देगा स्वतंत्रता के अंदर, स्वतंत्रता उठाकर कर देगा न्याय के अंदर, या अवसर को कर देगा, अवसर न्याय है, या अवसर कर देगा स्वतंत्रता है। तो इसको ऊपर नीचे करके क्वेश्चन बनाता है एग्जामिनर और विद्यार्थियों के मार्क्स कटवाता है। तो ध्यान दीजिएगा, तीन प्रकार का तो न्याय है इसमें और पांच प्रकार की है इसमें स्वतंत्रता और दो प्रकार की है इसमें समानता। वो दो प्रकार की समानता कौन सी है? प्रतिष्ठा और अवसर की। पांच प्रकार की स्वतंत्रता कौन सी है? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। और जो न्याय है वो कौन कौन सा है? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित क्षेत्रों और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? कौन सा है इसमें बताइए। यह है अनुच्छेद दो सौ चौवालीस, टू फोर्टी फोर। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौवालीस के तहत अनुसूचित क्षेत्रों और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित इसमें प्रावधान है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों और वस्तुओं की सुरक्षा से संबंधित है? तो क्या होना चाहिए? ये राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत होना चाहिए क्या? किसमें होगा ये? देखिए, यह है अनुच्छेद उनचास में, फोर्टी नाइन में। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद उनचास का संबंध राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों और वस्तुओं की सुरक्षा से है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ से कहाँ तक फैले हैं? अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन में। फिर स्वर्ण सिंह समिति ने अनुशंसा की, फिर इक्यावन का ए बनाया गया, उसमें जोड़े गए मौलिक कर्तव्य। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष से किया गया था? कब किया गया था? 1956 में, उन्नीस सौ छप्पन में।
देखिए, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन वर्ष 1956 में किया गया। विदित हो कि भाषा के आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश का पृथक राज्य के रूप में जो सृजन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, उन्नीस सौ तिरपन में हो गया था मतलब। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत सरकार का मुख्य विधि या विधिक अधिकारी कौन होता है? इस प्रश्न का उत्तर तो सभी को पता होगा, आर्टिकल 76 में इनका प्रावधान है और ये भारत सरकार को कानूनी विषयों पर सलाह देते हैं। यह हैं भारत के महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो संविधान के अनुच्छेद 76 के अनुसार भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करता है। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। और महान्यायवादी के पास शक्तियाँ जो हैं, संसद की किसी भी समिति का सदस्य हो सकते हैं ये, और संसद की कार्रवाई में भाग ले सकते हैं, लेकिन मतदान नहीं कर सकते। ये मतदान वाली लाइन पे बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, इसी से एलिमिनेट होता है। मतदान नहीं कर सकते ये, वोट देने का अधिकार नहीं है इनको संसद में। अठारहवां प्रश्न है, त्रिपुरा को कब भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया है? त्रिपुरा से याद आता है, अभी हाल ही में त्रिपुरा में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर है भारत में। तो बताइए अठारहवें प्रश्न का उत्तर क्या है? उन्नीस सौ बहत्तर में 1972 को त्रिपुरा को भारत का पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। देखिए इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को त्रिपुरा को भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। इससे पहले वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन के समय त्रिपुरा को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत में लोक सेवा आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद 315 से, अनुच्छेद 315 में प्रावधान है, 315 से 323। भारत में संघ लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 के तहत किया गया है। अनुच्छेद 315 के प्रावधानों के अनुसार संघ और प्रत्येक राज्य के लिए एक लोक सेवा आयोग होगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु सीमा क्या है? यदि आपको पंचायत का चुनाव लड़ना है तो आपकी जो आयु है कितने वर्ष होनी चाहिए? ये होनी चाहिए 21 वर्ष। अगर आपको पंचायत का चुनाव लड़ना है तो आयु सीमा होनी चाहिए आपकी 21 वर्ष। आपको वोट देना है विधानसभा के चुनाव में या लोकसभा के चुनाव में तो आपकी आयु होनी चाहिए 18 वर्ष। आपको उपराष्ट्रपति बनना है तो आपकी आयु होनी चाहिए 35 वर्ष। आपको प्रधानमंत्री बनना है तो आपकी आयु होनी चाहिए 25 वर्ष मिनिमम। 30 वर्ष है तो भी आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं। 30 वर्ष राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए और 25 वर्ष लोकसभा का सदस्य बनने के लिए। और विधानसभा का सदस्य बनने के लिए राज्यों की इसमें भी 25 वर्ष है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने के लिए कोई आयु सीमा नहीं है, लेकिन अपर एज लिमिट है वो है पैंसठ वर्ष।
तो ये ट्वेंटी प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे, क्विक रिवीजन भारतीय राजनीतिक व्यवस्था का एक प्रश्न तो पूछा जा सकता है इसमें से, या दो भी पूछे जा सकते हैं, तो इनका एक बार रिवीजन कर लेना। जितने भी स्टूडेंट समीक्षा अधिकारी इलाहाबाद आरओ का उन्होंने आवेदन किया है तो उनके लिए टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर दी गई है। लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको विजिट करके जुड़े रहिए चैनल से। धन्यवाद।